हेलो ट्रेडर्स वेल्कम टू शुन्या आज हम देखेंगे कि कैसे आप शुन्या मोबाइल से मुच्छल फंड एसाइपी के लिए मेंडेट रिजिस्टर कर सकते हैं तो यह शुन्या का डैश्पॉर्ड यहां से जाएंगे मेन्यू बार में तो इसके लिए हम जाएंगे मुचल फंड ट्रांजेक्शन्स पर यहां पर मेंडेट एड करने के लिए हम जाएंगे मेंडेट बुक टैप पर अब हम क्लिक करेंगे प्लस बटन पर यहां पर आटो पे का पेज ओपन हो गया है आप देख सकते हैं नीचे सेटप इनेश मेंडेट का ओप्शन दिया गया है इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे रिस्टर बैंक अकाउंट शो हो रहा है इस पर क्लिक करेंगे और प्रसीड पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर set your max auto debit limit का page open हो गया है हम यहाँ पर डालेंगे 10,000 और proceed पर क्लिक करेंगे प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद हम क्लिक करेंगे go to mandate book पर तो आप देख सकते हैं यहाँ हमने जो अभी mandate create किया है उसकी detail और status शो हो रहा है 20-25 मिनिट बाद आपको mandate book में इनेश authentication का link आएगा इस link पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर BSC की website का page open हुआ है यहाँ पर आप continue पर क्लिक करेंगे अब आपके registered email ID पर एक OTP आएगा उस OTP को यहाँ पर enter करेंगे और submit पर क्लिक करेंगे इसके बाद हम BSC create mandate page पर redirect हो गए हैं यहाँ पर हम details चेक करने के बाद terms and condition पर टिक करेंगे और submit पर क्लिक करेंगे अपने net banking पर authorize करने के बाद अब आप अपने mandate book में देख सकते हैं कि status in process show हो रहा है यह usually 2-3 दिन में अप्रूव हो जाएगा और फिर यहाँ पर status success show होगा तो यह था एक brief overview कि कैसे आप शूर्ने मोबाइल से mutual fund SIP के लिए mandate register कर सकते हैं thanks for watching for any further assistance please contact us